जैसे लॉकडाउन करने के बाद प्रधानमंत्री जी ने अपने इक्कीस तारीख के भाषण में कही थी, तो उसको हम लोगों ने पालन करना शुरू किया है। और ये छोटा बड़ा विषय नहीं है, छोटा विषय नहीं है, एक बड़ा विषय है कि लगातार इक्कीस दिन तक हमको अपने अपने घरों में बंद होकर के रहना पड़ेगा। असामान्य बात है, फिर भी हमारी संकल्प शक्ति के द्वारा ये सब पूर्ण हो रहा है। मेरे पास जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, सब लोग इसमें सहयोग कर रहे हैं। इक्का दुक्का लोग यदि इसका उल्लंघन भी करते हैं तो हमारी पुलिस उनको ठीक से समझाती भी है, और यदि छोटा बड़ा कोई एक्शन भी करना होता तो वो भी करते हैं। मैं उन सब बंधुओं से निवेदन करूंगा कि इसका पालन ये हमको करना है, क्योंकि अपनी सुरक्षा, परिवार की सुरक्षा, अपने प्रदेश और देश की सुरक्षा, सब लोगों की सुरक्षा, ये हमारे लिए पहला विषय है। हो सकता है इन दिनों में हमको छोटी मोटी कठिनाइयाँ भी आ रही हों, घर के अंदर जो सामान है वो समाप्त होने को हो, हमारी जो आवश्यकता है उसके अनुसार हमको उपलब्ध न हो रहा हो, लेकिन जितना है उसके हिसाब से हमको अपना काम चलाना है। और हमारा सारा सिस्टम आपको इन चीज़ों के लिए घर में पहुंचाने के लिए तत्पर है। हमने इसकी पूरी सप्लाई चेन, इसके ऊपर पूरा ध्यान फोकस किया हुआ है। हर चीज़ आपको घर में मिलेगी, चाहे वो राशन है, किराना है, दूध पाउडर है अथवा तरल दूध है, सब्जियां हैं, दवाइयां हैं, इन सब चीज़ों के लिए हमने अपनी ओर से व्यवस्था की है। एडमिनिस्ट्रेशन चुस्त दुरुस्त लगा हुआ है। कभी कोई कठिनाई भी आती है तो ये मानकर कि हम खाएंगे पिएंगे तो जीवन जीने के लिए खाना पीना है, खाने पीने के लिए नहीं जीना है। हमने जीवन जीने के लिए खाना पीना है, जितना आवश्यक है उतनी उसकी उपलब्धता ये होती रहे। इक्कीस तारीख तक इसमें हम काम करेंगे। फिर भी इस सारे काम में प्रशासन के साथ साथ सहयोग करने के लिए हमने एक अपील की थी कि वॉलंटियर्स भी अपने आप को रजिस्टर करें, और मुझे खुशी है इस बात की कि पिछले चार दिनों से जब से रजिस्ट्रेशन खुला है, लगभग बत्तीस हज़ार तैंतीस हज़ार लोगों ने अपने आप को वॉलंटियर के रूप में रजिस्टर किया है, जिसमें पाँच सौ छियालीस तो डॉक्टर्स हैं, दो सौ पचपन नर्सेज हैं, ग्यारह सौ आठ पैरामेडिकल्स हैं। होम डिलीवरी के लिए जो सहायक जिन्होंने अपने आप को तैयार किया है और रजिस्टर किया है, ऐसे चार हज़ार सात सौ हैं। सोशल डिस्टेंसिंग कम्युनिकेशन, ये भी एक बड़ा काम है, लोगों को इंस्पायर करना, परस्यू करना कि वो सोशल डिस्टेंसिंग बना करके रखें, इसके लिए पाँच हज़ार सात सौ लोगों ने, पब्लिक कम्युनिकेशन के लिए भी इतने ही पाँच हज़ार सात सौ लोगों ने अपनी ऑफ़र जो है वो दी है। डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट को सपोर्ट करने के लिए छः हज़ार दो सौ लोगों ने अपने आप को ऑफर किया है। हमारे जिला प्रशासन सब जगह इन वॉलंटियर्स को जहाँ जहाँ जितनी जितनी आवश्यकता है वो उनका उपयोग करेंगे। उनको सबको ये निर्देश दे दिए गए हैं। कोरोना के खिलाफ इस युद्ध को हम लोगों ने मिल करके लड़ाई लड़नी है, ताकि हम आने वाली चौदह अप्रैल तक इक्कीस दिनों का ये जो लॉकडाउन है, इस लॉकडाउन को सोशल डिस्टेंसिंग के रूप में, मंत्र के रूप में बदलते हुए हम इसके अंदर आगे बढ़ेंगे ताकि इसको हम मुकाबला कर सकें। कुछ बातें इसके लिए मैं आपको ध्यान दिला रहा हूँ कि सबसे पहला विषय किसानों के संबंध में मैं कहना चाहूँगा। किसान इस समय उनको लगता है कि उनकी फसल जो है वो कहीं ना खरीदी जाए, क्योंकि फसल तैयार खड़ी है और तैयार फसल वर्ष भर की उनकी जो कमाई है, वर्ष भर का जो उनका साधन यापन है, वो इसी में से ही बन के निकलने वाला है। तो उनको किसी प्रकार की चिंता नहीं करने की आवश्यकता। हम फसल का एक एक दाना ये खरीदने के लिए हम यानी एक प्रकार से योजना सारी हमारी बन गई है कि हम थोड़ा इसमें डिले हो सकता है, थोड़ा इसमें देरी हो सकती है, क्योंकि जैसा हमको पता है कि चौदह अप्रैल तक ये करना संभव नहीं है। इसलिए हमने इसकी तिथियों के अंदर परिवर्तन करके कि जो प्रोक्योरमेंट है, सरसों की प्रोक्योरमेंट पंद्रह अप्रैल से शुरू कर दी जाएगी और इसी प्रकार गेहूं की जो प्रोक्योरमेंट है वो भी बीस अप्रैल से शुरू कर दी जाएगी। अगर सब परिस्थितियां सामान्य रहती हैं तो हम इन तिथियों पर अपना प्रोक्योरमेंट का काम शुरू कर देंगे। उस समय तक हमें अपना जो स्टॉक है, चाहे सरसों का है चाहे गेहूं का है, क्योंकि पकी फसल को खेत में नहीं छोड़ा जा सकता, हम अपने घरों में कैसे स्टॉक कर सकते हैं, जितनी जितना संभव है, जितनी हमारी क्षमता है उसको अपने घरों में स्टॉक करें। और जहां लगता है कि हमें हमारी स्थिति में, हमारी क्षमता में कोई कठिनाई है, तो इसके लिए मार्केटिंग बोर्ड के जो लोगों को हमने इंस्ट्रक्शन दे दी है कि वो आ, कोई भी व्यवस्था करने में हमारा सहयोग करें, हमारी सहायता करें। और इसके लिए जितनी देरी होगी हम निश्चित रूप से इसका एक इंसेंटिव ये भी घोषणा करने वाले हैं। केंद्र सरकार को हमने लिखा है कि वो इसके लिए किसानों के लिए एक इंसेंटिव की योजना ये बनाए और मुझे लगता है कोई ना कोई योजना बहुत जल्दी बनेगी। प्रदेश की ओर से भी हम उस योजना के साथ जोड़ करके कोई योजना बनाएंगे ताकि आपको उसके लिए कोई कठिनाई न सहनी पड़े। बैंकों में जहाँ तक पैसा जमा कराने की बात है, हमने केंद्र सरकार को ये भी एक निवेदन किया है कि पंद्रह अप्रैल की बजाय इसका समय थोड़ा और बढ़ाया जाए ताकि किसानों को अपनी फसल बेचकर आने वाला जो पैसा है वो बैंकों में जमा करा सकें और उस समय तक का जो ब्याज की जो माफ़ी है केंद्र सरकार की और प्रदेश सरकार की, दोनों की बढ़े हुए समय के हिसाब से ही उसकी व्यवस्था की जाएगी। बहुत से जो सरकारी कर्मचारी हैं वो एक प्रकार से इस स्थिति को जूझ रहे हैं, एक युद्ध की तरह जूझ रहे हैं और उस युद्ध में उनका उद्देश्य हमको सबको सुरक्षित करना है। उस युद्ध के अंदर जैसे सेना अपने मोर्चे पर काम करती है, उसी प्रकार से वो सब भी लोग लगे हुए हैं। अपनी चिंता न करते हुए हमारी सबकी वो चिंता कर रहे हैं। एक बहुत बड़ा दायित्व वो निभा रहे हैं, एक सेवा का काम कर रहे हैं। हम उनके प्रति कृतज्ञ हैं कि अपने आप को भी वो रिस्क में डाल करके वो हम सबकी सेवा कर रहे हैं। इनकी चिंता सुरक्षा करना भी हमारी अपनी जिम्मेवारी बनती है। उनके परिवारों की चिंता भी हम लोग करें और जहाँ जहाँ जो रहते हैं उनको किसी प्रकार की कठिनाई न आने दें उनके परिवारों को। एक घोषणा मैंने पीछे की थी कि इनको जो लोग इस प्रकार के काम में लगे हैं बस्तियों में अथवा जहाँ भी आवश्यकता है अस्पतालों में, बाकी सब जगह, तो जो भी ऐसे कर्मी हैं, कर्मचारी हैं, उनकी एक्स ग्रेशिया दस लाख रुपए की घोषणा मैंने की थी। उसके लिए विचार किया है कि इसको थोड़ा और बढ़ाया जाए और ताकि जो बिल्कुल कोविड आइसोलेशन वार्ड्स में या फिर कोविड टेस्टिंग लैब्स में, जो टेस्टिंग लैब्स हैं उनमें काम करने वाले इन लोगों को उसका राशि उसकी बढ़ाई जाए। तो हमने विचार करके डॉक्टर्स के लिए ये राशि पचास लाख रुपए की है, नर्सेज के लिए ये राशि तीस लाख रुपए और बाकी सभी कर्मचारी चाहे वो पक्की नौकरी पर कार्यरत हैं या अनुबंध पर कार्यरत हैं, एक्स ग्रेशिया की राशि कोई दुर्घटना के कारण से बद यानी कोई ऐसा भगवान न करे कोई कठिनाई आती है तो ऐसे सब लोगों के लिए बीस लाख रुपया कर दिया गया है, ताकि जो लोग इस वार्ड्स के अंदर पॉजिटिव पाए जाने वाले जो लोग हैं वहाँ वार्ड्स में जो उनकी इलाज चल रहा है या फिर जो कोविड टेस्टिंग लैब में पॉजिटिव पाए जाने के ऊपर, ऐसी स्थिति में ऐसे कर्मचारियों को, डॉक्टर्स को, नर्सेज को इस राशि का भुगतान किया, उनके परिवारों को इस राशि का भुगतान किया जा सके। जहाँ तक टेस्टिंग लैब का विषय है, प्रदेश में अभी पांच टेस्टिंग लैब्स ने काम करना शुरू किया है और तीन चार दिन के अंदर दो टेस्टिंग लैब और भी शुरू कर दी जाएंगी। प्रभु न करे यदि आवश्यकता हुई तो इन वार्ड्स को, इन टेस्टिंग लैब्स को और बढ़ाने की आवश्यकता होगी, वो भी बढ़ाई जाएगी। पर्याप्त मात्रा में जो वार्ड्स के अंदर बेड्स हैं, आइसोलेशन बेड्स लगभग पच्चीस सौ, इसकी व्यवस्था की जा चुकी है और इसी प्रकार क्वारंटाइन के लिए भी साढ़े छः हज़ार बेड्स की व्यवस्था ये हमने की है। ऐसा एक व्यवस्था के नाते आपको ध्यान कराया जा रहा है। इसी प्रकार आखिर आर्थिक मोर्चे पर भी बहुत सी बहुत सी समस्याएं ये हमको झेलनी पड़ेंगी। गरीब परिवार जो प्रतिदिन कमाता है, दिहाड़ीदार वाला व्यक्ति है, मजदूर है, छोटा दुकानदार है, इन सब लोगों की सहायता के लिए भी हम लोग योजना बना रहे हैं। इसके लिए हम लोगों ने मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना, ये योजना पहले से चला रखी है। इस योजना में अभी तक बारह लाख छप्पन हजार इन परिवारों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है और चार हज़ार रुपया एक मुश्त राशि इनको भेजनी शुरू की है। दो लाख छिहत्तर हज़ार परिवारों को ये राशि भेजी जा चुकी है, लगभग चौरासी करोड़ छियालीस लाख रुपए अभी तक। इसके अतिरिक्त जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स बोर्ड है वहाँ भी तीन लाख पचासी हज़ार लोग इनको भी राशि एक हज़ार रुपया प्रति सप्ताह ये भेज दी जाएगी और हर सप्ताह ये राशि भेजी जाएगी। इसके अतिरिक्त भी बी पी एल के परिवार हैं या जो इन सूचियों में नहीं आते हैं उनका रजिस्ट्रेशन करने के भी अलग प्रावधान कर रहे हैं ताकि हज़ार रुपया प्रति सप्ताह उन सबको भी दिया जा सके। बहुत लोगों की सहायता करने की आवश्यकता रहेगी तो सरकार की ओर से एक relief fund, Haryana corona relief fund, इसकी स्थापना की गई है और इसमें भी बहुत लोग बहुत जेनरसली इसके अंदर इसके अंदर अपना योगदान कर रहे हैं। अभी तक लगभग दो हज़ार से ज़्यादा लोगों ने इसमें अपनी राशि का योगदान किया है। पाँच करोड़ चौरासी लाख रुपए की राशि इस समय तक इसमें आ चुकी है। इसका bank account State Bank of India Panchkula में खोला गया है। I F S C code है S B I N zero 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 one five zero nine और जो खाता नंबर है three nine two three four seven double five nine zero two. बहुत से प्रचार माध्यमों से इस खाता नंबर की जानकारी आपको दी जाएगी। इनके जो लिंक हैं वो भी आपको उपलब्ध करा दिए जाएंगे ताकि उस बैंक के सीधे लिंक पर जाकर के भी हम आर टी जी एस से उस पैसे को भेज सकते हैं। क्यू आर कोड और यू पी आई अर्थात यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ये दो तरीके और भी हैं जिन माध्यमों से कोरोना रिलीफ फंड में डोनेशन ये दी जा सकती है। जो एक विषय कि हम लोगों ने जो लोग वॉलंटियर इस नाते से काम करने के लिए फील्ड में जाएंगे उनसे उनकी पहचान ये पूछी जा सकती है पुलिस के द्वारा। हर व्यक्ति से जो बाहर घूमेगा, बाहर जाएगा या आउटसाइड पर घर से बाहर रहेगा, पहचान पूछना उनका दायित्व है। उसके लिए सभी ऐसे वॉलंटियर्स को या सरकारी अधिकारियों को पास दिए जाएंगे। आज ही सायकाल ई पास सिस्टम की जानकारी सभी डिप्टी कमिश्नर्स को दे दी जाएगी ताकि ई पास के माध्यम से हम उसमें रजिस्टर करके चाहे मार्केट के किराना के लोग जो सप्लाई चेन वाले हैं वो अपने वॉलंटियर्स को रजिस्टर करें अथवा जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के माध्यम से वॉलंटियर्स की ड्यूटी लगाई जाएगी उनको भी ई पास दिए जाएंगे ताकि उस ई पास को डाउनलोड करके अपने आधार कार्ड के साथ हम अपने घर के बाहर जा सकेंगे।
सप्लाई चेन के लिए जो लोग किराना, grocery, milk, chemist shop आदि इन सामान की सप्लाई करने के लिए जो अपने आप को ऑफर करेंगे, उन सब के लिए भी हमने एक व्यवस्था की है कि ऐसे सब किराना के लोगों को इनको हम लोग रजिस्टर करें करने के लिए एक website इसका लॉन्च कर रहे हैं और अभी उस website का लॉन्च ये मैं करने जा रहा हूँ। इस website का जो नाम है covid S S Haryana dot I N, C O V I D covid S S Haryana H A R Y A N A dot I N, ये इसका I P L address रहेगा। इसको खोल करके हम अपना रजिस्टर करने की जब बात आएगी उसमें ध्यान करें दो रजिस्ट्रेशन के उसमें आइकन होंगे, एक में किराना और मिल्क केमिस्ट शॉप रजिस्ट्रेशन है, दूसरे में वॉलंटियर रजिस्ट्रेशन है। तो चाहे वॉलंटियर रजिस्ट्रेशन करें चाहे किराना और ये जो दुकानदार जिन्होंने सप्लाई करना है वो उसमें रजिस्टर करेंगे, ताकि उनकी जानकारी वो सब ग्राहकों को अथवा जिन लोगों को सामान चाहिए उनके पास उपलब्ध होगी। उनके इलाके के हिसाब से, मोहल्ले के हिसाब से उनकी सूचियां उपलब्ध हो जाएंगी। जहां भी वो फ़ोन करेंगे वहां से उनको सामान वॉलंटियर के द्वारा उनके घर पर ये भेजा जाएगा। तो ये भी एक व्यवस्था मैनेजमेंट की हमने की है। पावर डिपार्टमेंट उनकी ओर से भी एक योजना बनाई गई है, क्योंकि कैश काउंटर्स पर भीड़ लगने की एक संभावना ये हमेशा बनी रहती है, तो उन्होंने आज से अपने सब कैश काउंटर ये बंद किए हैं और साथ ही एक सूचना दी गई है कि सभी कैशलेस तरीके से, डिजिटल तरीके से और अपने अपने बिलों का भुगतान करें। ये सब कंज्यूमर नेट बैंकिंग के माध्यम से debit card, credit card, Paytm, bill desk, B B P S, NEFT और आर टी जी एस, इस माध्यम से बिलों का भुगतान कर सकते हैं। चौदह अप्रैल के बाद जो कैश काउंटर खुलने की बात आएगी वो सामान्य स्थितियां होने के बाद ही खुल पाएंगे। इस बीच में चौदह अप्रैल से पहले जो लोग नेट इस प्रकार के इंटरनेट के माध्यम से, नेट बैंकिंग के माध्यम से या डिजिटल माध्यम से अपनी पेमेंट करेंगे, उन्होंने एक सुविधा और दी है कि दो प्रतिशत बिल के ऊपर कटौती करके अगले बिल में और उनको क्रेडिट कर दिया जाएगा, ये एक छूट दे दी जाएगी। उसमें बीस रुपये से लेकर के अधिकतम राशि सौ रुपये तक का रिबेट ये मिलेगा, चाहे राशि कोई भी एक बिल की हो। दो परसेंट अर्थात मिनिमम बीस रुपये, अर्थात एक हज़ार रुपये से नीचे के बिल एक हज़ार रुपये तक वो सबको दो परसेंट का बीस रुपये मिलेगा और पाँच हज़ार रुपये की राशि तक सौ रुपया मिलेगा और इससे ऊपर के सब बिलों के ऊपर सौ रुपये की कटौती ये अगले बिलों के अंदर कट करके आएगी। इसलिए निवेदन है कि हम लोग अपने घर बैठे हुए और ऑनलाइन पेमेंट, डिजिटल पेमेंट, इसको करने का अभ्यास बनाएं ताकि डिपार्टमेंट को भी कठिनाई ना आए और हमको भी उसका जो छोटा रिबेट है वो मिल सके। आने वाले दिनों में मैं अपनी ओर से आपसे लगातार संपर्क बनाकर रखूंगा। संपर्क दो तरफा होना चाहिए, इसलिए आपकी ओर से भी किसी प्रकार की कोई कठिनाई आती है, समस्या है, कोई शंका है, कोई सुझाव है, इन सब बातों के लिए हमने दो helpline numbers, free helpline numbers ये जारी किए हैं। उनके नंबर हैं, बहुत छोटे नंबर हैं, चार अंकों के ही नंबर हैं दोनों। एक है वन ज़ीरो सेवन फाइव, एक शून्य सात पाँच और दूसरा है ग्यारह सौ, एक एक शून्य शून्य। तो दोनों ही अंक चार अंकों के ये नंबर हैं, सरल हैं याद करने में, इसलिए हम लोग इसके ऊपर कभी भी फ़ोन करके चौबीस घंटे दिन रात ये खुले रहेंगे। आपको डिस्ट्रिक्ट की कोई समस्या वहाँ की है उसकी भी जानकारी इसके माध्यम से आपके डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को मिल जाएगी, वो आपके सहयोग के लिए हमेशा आएंगे। और प्रदेश स्तर पर भी कोई सूचनाएं होंगी तो वो हमारे तक पहुँचेंगी। हर एक विभाग की सूचना के बारे में इनको जानकारी दी जा सकती है ताकि संबंधित विभागों को बात पहुँचने के बाद आपकी समस्या का समाधान, आपका कोई भी शंका उसका समाधान यथाशीघ्र किया जा सके, इसका हम हर संभव प्रयत्न करेंगे। मैं अब आपसे अंत में निवेदन यही करता हूँ कि ये एक ऐसी लड़ाई है, एक ऐसा युद्ध है जिसको हम सब मिल करके यदि लड़ते हैं, और जो इसका मूल मंत्र है वह है सोशल डिस्टेंसिंग, लॉकडाउन से सोशल डिस्टेंसिंग। मैं इसको कहता हूँ L D to S D. L D अर्थात लॉकडाउन, एस डी अर्थात सोशल डिस्टेंसिंग। ये बना करके यदि रखेंगे तो हमारा संकल्प वो इस बात का प्रमाण होगा कि हम कोरोना को हरा कर छोड़ेंगे। कोरोना Haryana से हारेगा, भारत से भागेगा। कोरोना Haryana से हारेगा, भारत से भागेगा, ये हमारा संकल्प है। और इसके आधार के ऊपर हम सब मिल करके अनुशासन से, संयम से एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों का सहयोग करें, वॉलंटियर्स का सहयोग करें। वॉलंटियर्स के पास अपना पास आ, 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 होगा, ई पास होगा, उनका एक आइडेंटिटी कार्ड होगा। कभी भी कोई आपको लगता है कि किसी से किसी की पहचान में दिक्कत आ रही है तो उसका ई पास अथवा आइडेंटिटी कार्ड ये हम देख सकते हैं, मांग सकते हैं। कोई आवश्यकता पड़ने पर उसकी जानकारी अगर लगता हो तो इस हेल्पलाइन नंबर पर भी हम दे सकते हैं। इतना ही निवेदन करते हुए मैं आपको फिर पूरा विश्वास विश्वास दिलाता हूं कि हर चीज़ की उपलब्धता आपको घर बैठे होगी। ये इक्कीस दिन का समय हमारे लिए ऐसा है कि अपने जीवन का एक बहुत महत्वपूर्ण ये अवसर आया है, समय आया है। इसको अपने जीवन का हिस्सा मान करके हम संघर्ष कर रहे हैं। ये इस यादगार के नाते से भी हम रखेंगे, अपनी सुरक्षा के नाते याद रखेंगे। और जीवन का ये मानना हो कि ये इक्कीस दिन हमारे जीवन के कम हो गए तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमने चूँकि टारगेट है, हमको अपनी सुरक्षा, अपने परिवार की सुरक्षा, अपने समाज की सुरक्षा, मानवता की सुरक्षा ये चाहिए, क्योंकि आज पूरा विश्व इससे जंग कर रहा है। ये आपसी कोई मतभेद का विषय नहीं है। आप सब मिल करके, सब मतभेदों से ऊपर उठ करके मिल करके इस काम को करें, यही मेरा आपसे निवेदन है। बहुत बहुत धन्यवाद।